कि गुट मैंनिंग औलव और वियू आज हम क्या पढ़ेंगे चैप्टर एट के क्यूशन आंसुर पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे चैप्टर एट के प्देंगे ओके तो अब इसमें हम सबसे पहले देखते हैं बहु इकलप ये परशन तो इसमें फ्रीस्ट क्या है नीम्द मेंसे बहु अचन है चीडिया चीडिया कुल्सतिक केला तो कौन सा इसमें बहु अचन है चिडिया तो यह क्या है बहु अचन सब्द है अगला क्यूशन क्या है एक वचन का उधारण है एक वचन का उधारण है संत जन है राते गाई पत्ते तो क्या है एक वचन का उधारण है गाई क्या है गाई अगला क्यूशन क्या है माता का बहु अचन है अगला क्यूशन क्या है सही कथन के आगे शही का तथा गलत क्थन के आगे गलत का निशान लगाईए सत्ते हमेशा जीतते है सत्ते हमेशा जीतते है यह क्या है गलत है मेरे पापा आज दिल्ली जाएंगे यह क्या सही है तुम्हारे बाल सुनना रही यह भी क्या सही है माला बिख्री पड़ी है माला बिख्री पड़ी है यह भी क्या सही है अगला क्यूशन क्या है अति लगुए लगु तरात्मक पर्शन अति लगुए लगु तरात्मक पर्शन तो फर्स्ट क्या है इसमें वचन किसे कहते हैं वचन किसे कहते हैं तो शब्द के जिस रूप से उसके एक या एक से अधिक होने का बोध होता है उसे क्या कहते हैं हमें वचन किसको कहते हैं शब्द के जिस रूप से उसके एक या एक से अधिक होने का बोद होता है उसे वचन कहते हैं सब्द के जिस रूप से उसके एक या एक से अधिक होने का बोद होता है उसे वचन कहते हैं वचन के परकारों का उल्ले कीजिए वचन कितने परकार के होते हैं वचन दो परकार के होते हैं कितने परकार के होते हैं दो परकार के होते हैं कौन कौन से होते हैं एक वचन और बहु अचन एक वचन और बहु अचन अगला क्यूशन क्या है निम में से बहु अचन सब्द है इन में से तो बहु अचन सब्द कौन सा है चीडिया चीडिया एक वचन का उधारन है क्या इसमें से एक वचन का उधारन गाड़ संतजन क्या है बहु अचन राते क्या है बहु अचन पत्ते क्या है बहु अचन और ग्याई क्या है एक वचन और इसमें से चीडिया क्या है एक अगला क्या है नीचे लिखे सब्दों के बहु अचन सब्द बनाईए मात्ता का क्या होगा बहु अचन मात्ता है पुस्त का कुस्त के गलि का गलियां कोई का कोई राणी का राणीआ रीतु का रीतुमे अगला क्या है निमलिक्त वाक्यों में से गहरे छचेपे सब्दों के एग वचन को बहु अचन में तथ्यद्धा बहु अचन को एग वचन में बदल कर वाक्यों को उनके सामने लिखिए चिडिया दाना चुग रही है चिडिया दाना चुग रही है इसमें हमको क्या करना एक वचन को बहु अचन में तता बहु अचन को क्या करना एक वचन में बदल कर उनके क्या करना है सामने लिखने तो चिडिया दाना चुग रही है तो चिडियां दाना चुग रही है लड़का पुस्तक पढ़ता है लड़के पुस्तके पढ़ते है बच्चे खेल रही है लटा फेल रही है चिडियां बोल रही है अगला गयान इमल की सब्दों के वच्चन बताएए किताब लड़कियां आदमी घहर बसे नदियां तो किताब आदमी घहर यह क्या है एक वच्चन लड़कियां बसे नदियां यह क्या है बहु अच्चन तो इंटुशन आंसरों को क्या करना आपको अपनी नोट बुक में अ और इस चेप्टर को अच्छे से समझना है और इसके बार में क्यूशन आंसरों को अपनी नोडबुक में राइट करना है फिर इनको अच्छे से इनको लैंड करना है क्या करना अच्छे से इनको लैंड करना है ओके बच्चो तो आज आप क्या करोगे इस चेप्टर को पहले अच्छे से पढ़ोगे इसको अच्छे से समझोगे फिर ये क्यूशन आंसर अपनी नोट बुक में अच्छे से राइट करोगे और फिर इनको अच्छे से लैंड करोगे क्या करोगे इस चेप्टर को अच्छे से लैंड करोगे ओके बच्चो आज के लिए इतना है काफी है कल हम पढ़ेंगे नेक्स टोपिक ओके थैंक्यू बच्चो